नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news. मैं हूं रश्मि श्रीवास्तव आपके साथ
और मैं हूं आपके साथ शिखा सरोज सिंह।
और लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण का मतदान शुरू हो गया है। मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की लंबी भीड़ देखी जा रही है। Bihar की पांच सहित देश भर की अट्ठासी सीटों पर चुनाव होने हैं। Bihar की बात की जाए तो किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, भागलपुर और बांका में आज चुनाव हो रहा है और दाव पर दिग्गजों की प्रतिष्ठा लगी हुई है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सुबह सात बजे से मतदान की प्रक्रिया शुरू हो गई है और मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की लंबी कतार देखी जा रही है। और बांका से इस वक्त सहयोगी आशुतोष चंद्रा हमारे साथ जुड़ गए हैं। आशुतोष, सुबह सात बजे के साथ ही वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पहली तस्वीर मतदान केंद्र की।
नहीं, बिल्कुल, बांका में हम लोग हैं, बांका लोकसभा क्षेत्र में, और लोकतंत्र के महापर्व को मनाने के लिए वोटर यहां पहुंचने शुरू हो चुके हैं। यहां पर हम लोग आदर्श मतदान केंद्र पर हैं और आप तस्वीरों में देखिए जिस तरह से आदर्श मतदान केंद्र की व्यवस्था निर्वाचन आयोग की तरफ से की गई है, स्वाभाविक तौर पर उसकी तारीफ होती है। और सबसे खास बात यह है कि यहाँ आपको सीनियर सिटीजन मुझे देखने को मिल रहे हैं। सीनियर सिटीजन बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुंचे हैं। सर, ये बताइएगा, आप लोग सुबह सुबह चले आए हैं यहाँ पर वोट देने के लिए?
हाँ, हमको वोट देना है, इसलिए मना एडवांस नहीं रहेंगे तो कैसे होगा।
अच्छा, नहीं तो युवाओं में तो ज्यादा उत्साह की बात सुनने में आती है, लेकिन यहाँ तो युवा आप ही नजर।
जी नहीं, हम युवा नहीं, हम तो सेवेंटी वन ईयर्स ओल्ड हैं।
नहीं तो मतलब मन से युवा मैं कह रहा हूँ।
हाँ हाँ हाँ, एकदम एकदम युवा हैं।
हाँ। अच्छा, ये बताइए क्या मुद्दे हैं यहाँ पर, किस मुद्दों पर आप लोग यहाँ पर वोट करेंगे?
वोट तो मुद्दा मेरा है, जो मेरा माननीय मुख्यमंत्री अथी हैं पीएम, उसके अथी की सरकार विकास कर रही है, तो फिर मुद्दा मेरा है कि उसको हम न बनाए रखें।
अच्छा, आपका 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 क्या मुद्दा है? आप भी वोट देने आए हैं, क्या किस मुद्दे पर आप लोग यहाँ पर?
बस वही विकास, विकास का ही मुद्दा है।
विकास, विकास हो रहा है,
हाँ, विकास हो रहा है।
अच्छा, आप आप क्या कहेंगे?
विकास हो रहा है, विकास देख करके देने के लिए आए हैं।
विकास हो रहा है, अधिकार भी है आप लोग का।
और ये मेरा अधिकार भी है।
सुबह सुबह चले आए हैं
सुबह इसलिए आए हैं, इकसठ हो गया, अब धूप हो जाएगा, हम पहले देख के अपना निकल गए।
वाह वाह।
और क्या,
आप लोग सब सुबह सुबह चले आए हैं?
मॉर्निंग का समय है, धूप का समय है,
हाँ, धूप का समय होगा। अच्छा, सुबह सुबह ही मत मताधिकार का प्रयोग किया जाए।
तो अच्छा लगता है कि सुबह सुबह करके।
आप भी वोट देने आई हैं?
जी।
अच्छा, क्या मुद्दा आप लोगों का है? गृहिणियों का क्या मुद्दा है? महिलाओं का क्या मुद्दा है?
विकास हुए और क्या, इसको अच्छा हुआ है।
विकास।
गर्मी गर्मी बहुत ज़्यादा यहाँ पर आज।
बहुत ज़्यादा गर्मी है।
देखिए, एक सबसे बड़ी बात यह है, अच्छी बात भी है कि लोग सुबह सुबह अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए निकले हैं।
जी।
लेकिन सबसे बड़ी बात मैं बता दूं, जो अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है वो बांका के लिए किया है। बयालीस डिग्री तापमान होने वाला है यहाँ का, और जो, जो जहाँ चुनाव हो रहे हैं जिन लोकसभा क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा गर्म यहाँ पर बांका में रहने वाला है ये इलाका। और स्वाभाविक तौर पर ये अच्छी बात है, मतदाता निकलकर सुबह सुबह आ रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा कि किस तरह से वोटिंग प्रतिशत बढ़ता है, क्योंकि पिछले जो फर्स्ट फेज का चुनाव था उसमें वोटिंग प्रतिशत थोड़ा कम हो गया था।
जी।
उसके बाद से निर्वाचन आयोग की कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदाता मतदान केंद्रों पर पहुंचे। देखते हैं क्या परिणाम होगा। अभी शुरुआती दौर है, उसके बाद और भी बहुत सारी तस्वीरें निकलकर सामने आएंगी। जी।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आशुतोष आपका तमाम तस्वीरें साझा करने के लिए।